ओ शिट, Devil आ गया। शारिफ ने डरते हुए कहा। आपको कैसे यकीन है कि वो होंगे? rooh ने पूछा। मुझे पता है वही होगा। देखो तुम मुझे बचा लेना, तुम मेरी प्यारी बहन हो ना, प्लीज़ मुझे अपने शोहर के हाथों से बचा लेना। उन्होंने ज़रूर आपको किसी और काम के लिए भेजा होगा और आप यहाँ आ गए, यही बात है ना? rooh ने पूछा और दरवाजे की तरफ जाने लगी। कौन है? मैं हूँ rooh, दरवाज़ा खोलो। बाहर से yaram बोला। उससे पलट कर देखा। मैं अच्छी या लैला? अंदाज में शरारत साफ झलक रही थी। अरे तुम अच्छी हो मेरी माँ, खुदा के लिए मुझे बचा लेना। शारिफ ने मिन्नत की और rooh ने हंसते हुए दरवाज़ा खोल दिया, लेकिन दरवाज़ा खोलते ही yaram rooh को इग्नोर करता हुआ शारिफ की तरफ बढ़ा और उसे गिरबान से पकड़ लिया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? मैंने मना किया था ना तुम लोगों को कि यहाँ कोई नहीं आएगा। वो गुस्से से फनकारा था। yaram ये क्या कर रहे हैं, आप छोड़ें उन्हें। rooh पहले तो उसके जाराना अंदाज पे घबराई और फिर आगे बढ़कर शारिफ को छुड़वाने लगी। शारिफ तुमने मेरा भरोसा तोड़ा है, क्यों आए थे तुम यहाँ? ये लैला मुझे बता चुकी है। तुम्हारा मैं वो हशर करूँगा जिसे तुम सारी ज़िंदगी याद रखोगे। वो गुस्से से उसकी तरफ बढ़ा जब rooh ने उसे अपनी तरफ खींचा। वो मुझसे मिलने आए थे, क्या मेरा भाई मुझे इस घर में मिलने नहीं आ सकता? बोलते हुए rooh की आवाज़ काफ़ी ऊंची हो गई। खबरदार जो आपने मेरे भाई को कुछ भी कहा। वो उन दोनों के बीच ढाल बनकर खड़ी थी। भाई मैं आपका भरोसा कभी नहीं तोड़ सकता, आपके अलावा मेरा है ही कौन? शारिफ को फिर से इमोशनल दौरा पड़ा था। मैं तो भाभी के हाथ का खाना खाने आया था। वो अब बहन से भाभी हो गई थी। और अभी मुझे चाय बना के देने वाली थी कि आप आ गए। वो मासूमियत से बोला। बहुत भूख लगी थी तुम्हें, खाना तो तुम्हें मैं खिलाऊंगा। वो एक नज़र rooh को देखकर उसे घूरते हुए बोला। घूरना बंद करें मेरे भाई प्लस जेवर को। ओ खबरदार जो ने डांटा। भाई आप यहाँ बैठिए, मैं आपके लिए चाय लाती हूँ। ये yaram की मोहब्बत ही थी जो उसे बोलने की इजाज़त दे रही थी। yaram की मोहब्बत ने उसे चंद दिन में ही बहुत कॉन्फिडेंस दिया था। शारिफ ने इजाज़त तलब नज़रों से yaram की तरफ देखा। उसे झटक कर टाई ढीली करता वहीं सोफे पर बैठ गया।
भाई मैं आपका भरोसा कभी नहीं तोड़ सकता। मुझे नहीं पता लैला ने आपसे क्या कहा, लेकिन उसने मुझे यहाँ आने का चैलेंज किया था कि मैं rooh भाभी को यहाँ आकर ये कहूँ कि लैला उनसे ज़्यादा खूबसूरत है। फिर rooh भाभी मेरे लिए खाना लेके आई, लेकिन मेरा यकीन करें मैंने आपका भरोसा कभी नहीं तोड़ूंगा। मैं rooh भाभी को कभी नहीं बताऊंगा, और अगर आप चाहते हैं तो मैं चाय भी पिए बगैर यहाँ से चला भी जाऊंगा।
वो मासूमियत के रिकॉर्ड तोड़ते हुए बोला।
खाना ठूस चुके हो तो चाय भी पी के ही जाना, आखिरकार साले हो मेरे।
yaram को आज शारिफ की मासूमियत ने नहीं बल्कि rooh के दबंग बोलकर अपने भाई के सपोर्ट ने शौक किया था। शारिफ को यहाँ से भेजने के बाद वो अपने कमरे में चला गया। उसका अब ऑफिस जाने का कोई इरादा ना था। लैला ने उसे ये बताया था कि शारिफ rooh को सब कुछ बताने के लिए गया है। उसे शारिफ पर बहुत भरोसा था, लेकिन फिर भी rooh के मामले में वो किसी पर यकीन नहीं कर पाता था।
जब से rooh उसकी ज़िंदगी में शामिल हुई थी, एक अजीब सा डर उसे घेरे हुए था। कहीं वो उससे दूर ही ना हो जाए, कहीं वो उससे नफ़रत न करने लगे, कहीं वो उसे छोड़ कर न चली जाए।
मुझे खुद ही rooh को जल्द से जल्द सब कुछ बताना होगा, लेकिन क्या उसके बाद वो मुझे कबूल करेगी?
वो एक हाथ खिड़की पर टिकाए खिड़की से बाहर देखने में मसरूफ़ था, जब किसी ने पीछे से उसे अपनी बाहों में लिया। rooh का हाथ उसके सीने पर था और उसका सर उसकी बैक पर। आप मुझसे नाराज़ हैं क्या? वो धीमी आवाज़ में मिनमिनाई थी।
मैं क्यों तुमसे नाराज़ होऊंगा?
yaram ने उसका हाथ थाम कर चूमा। वो शारिफ भाई की वजह से आपसे इस तरह से बात की, वो मासूमियत से बोली। yaram ने पलट कर उसका सर अपने सीने पर रखा।
तुम ऐसे ही मुझसे बिना डरे बिना घबराए बात किया करो, मुझे अच्छा लगेगा। मैंने शारिफ को और काम के लिए भेजा था, लेकिन वो यहाँ आया और वो मेरा काम वहीं का वहीं पड़ा रहा।
yaram ने बात बनाई। कर देंगे ना काम, आपको पता है शारिफ भाई मुझे पानी पूरी खिलाएंगे, rooh ने खुश होते हुए बताया।
क्या बात है, मतलब कि तुम शारिफ की फेवरेट लिस्ट में शामिल हो चुकी हो। है, अच्छी बात है। आज सारा दिन क्या किया?
इस वक्त वो सिर्फ अपने और rooh के बारे में बात करना चाहता था, इसलिए उससे रोज़ की रूटीन पूछने लगा। फिर rooh भी उसे अपने सारे दिन की दास्तान सुनाने लगी।
rooh, आजकल बहुत लोग मेरे खिलाफ हो गए हैं, उल्टी सीधी बातें मेरे खिलाफ फैला रहे हैं, मुझे फंसाने की कोशिश कर जा रही है। तुम्हें याद है वो इंस्पेक्टर जो तुम्हें लेकर आया था उस दिन मेरे ऑफिस?
yaram ने उसे याद दिलवाया। हाँ मुझे याद है, rooh ने कहा।
rooh, वो आदमी मेरे पीछे पड़ा है, मुझे फंसाना चाहता है, मेरे खिलाफ झूठे सबूत बना रहा है, वो तुम्हें भी मेरे खिलाफ कर सकता है। मुझे यकीन है कि तुम उसकी किसी बात का भरोसा नहीं करोगी, लेकिन फिर भी लगा कि मुझे तुम्हें सब कुछ बता देना चाहिए।
yaram पिछले कुछ दिनों से नोट कर रहा था कि सारिम उसके बहुत आसपास रहने लगा था। दो दिन पहले जब रेस्टोरेंट में वो दोनों लंच कर रहे थे तो वो कुछ फासले पर अपनी कैप से चेहरा छुपाए हुए उस पर नजर रखे हुए था। उसे यकीन था कि yaram की गैर मौजूदगी में वो ज़रूर rooh को सब कुछ बता देगा, इसलिए उससे खुद ही rooh को ट्रैप करने के बारे में सोचा। मुझे आप पर पूरा यकीन है, कोई भी मुझे आपके बारे में कुछ कहेगा तो मैं क्या यकीन कर लूँगी? आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। वो उसे परेशान ना होने का कहकर खुद परेशान हो चुकी थी।
वैसे अगले हफ्ते हम हनीमून पे जा रहे हैं,
yaram ने उसे आंख मारते हुए मुस्कुराकर कहा, जबकि rooh उसकी इस बेबाकी पर सुर्ख हो चुकी थी। yaram आप बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, वो मुंह बनाकर बोली। yaram ने उसका ध्यान बटाना चाहा, जिसमें वो कामयाब हो चुका था। yaram मुझे शारिफ भाई से बात करनी है, आप मुझे उनका नंबर मिला कर दें। उसे अपना फ़ोन yaram के हवाले करते हुए कहा।
क्या बात करनी है, मेरे फ़ोन से कर लो।
वो उसे बताना नहीं चाहता था कि उसके फ़ोन में उसके अलावा सब नंबर्स ब्लॉक हैं।
मुझे उन्हें चैलेंज देना है, rooh ने सोचते हुए कहा।
rooh, ये कोई वक्त है चैलेंज देने का? तुम सुबह उससे बात करना।
yaram ने फ़ोन वापस रखते हुए कहा, नहीं ना, आप मुझे अभी फ़ोन मिला कर दें, अभी मैं उनसे बात करूँगी। उसे ज़िद्दी अंदाज में कहा तो yaram शार्फ को फ़ोन करने लगा। वो खुद भी नहीं समझ पा रहा था कि आखिर वो उसकी हर बात को क्यों मानता है। उससे फ़ोन मिलाकर फ़ोन उसके हवाले कर दिया।
हाँ Devil बोलो।
शारिफ ने कहा, अरे मैं हूँ rooh, मैंने आपके लिए चैलेंज सोच लिया है। rooh ने कहा तो yaram भी दिलचस्पी से देखने लगा।
बोलो प्यारी बहना, कौन सा चैलेंज है?
शारिफ भी एक्साइटेड होकर पूछने लगा, आपको पता है हमारे घर के रास्ते में एक होटल आता है।
प्यारी बहना, तुम्हारे घर के रास्ते में एक नहीं बल्कि बहुत से होटल आते हैं। कौन से होटल की बात कर रही हो तुम?
एक मिनट में पूछ कर बताती हूँ। yaram, हम उस रात कहाँ गए थे खाना खाने के लिए? वो उसे इंतज़ार करने का बोलकर yaram से पूछने लगी।
अलहतीता फंदक।
yaram ने मुख्तसर होटल का नाम बताया। अलहतीता फंदक, आपको अभी इसी वक्त वहाँ जाना होगा, लेकिन इससे पहले आपको आपके रूम में जितने भी बंदे हैं ना, मतलब हिजर भाई और बाकी सब, उन सब के कंबल चोरी करने होंगे।
चोरी लड़की, तुम मुझसे चोरी करवा रही हो, वो भी हर्जाने नहीं बल्कि कंबल।
वो अच्छा खासा बदमसा हुआ, मगर उस तरफ yaram के डिम्पल समाया होने लगे थे। वो जानता था वो क्या करने वाली है। चैलेंज कबूल कर रहे हैं या नहीं? उसे चैलेंज की टोपी पहना कर ना जाने क्या करने वाली थी।
ठीक है प्यारी बहन, अगर ये चैलेंज है तो मैं इसे कबूल करता हूँ।
शारिफ ने ये कहकर फ़ोन बंद किया। उस फ्लैट में बहुत सारे लड़के रहते थे जो तकरीबन सभी उनके साथ काम करते थे। शारिफ चोरी से बारी बारी सबके बिस्तर के करीब गया और बड़ी सफाई से सबके ऊपर से कंबल निकालने लगा। हीटर चलने की वजह से किसी ने महसूस भी ना किया। आठ कंबल उसके कब्ज़े में आ चुके थे। उसे जल्दी से अपनी गाड़ी में डाले और होटल के रास्ते चल दिया। फिर वहाँ पहुंचकर शारिम के फ़ोन पर rooh को फ़ोन किया। वो तो कब से इंतज़ार में बैठी थी, फ़ौरन फ़ोन उठाया।
अब क्या करूं प्यारी बहना, होटल के अंदर चला जाऊं?
नहीं, होटल के सामने आपको जगह नज़र आ रही है जो खाली है, वहाँ अंधेरा है, उस पर एक बोर्ड लगा है, शायद बल्ब वगैरह का इश्तेहार है। rooh ने पूरा नक्शा खींचते हुए बताया।
हाँ बिल्कुल है, लाइट्स का एड है।
शार्फ ने जगह पहचान ली थी। ऊपर बोर्ड पर नहीं, वहाँ नीचे देखें, rooh ने कहा।
नीचे क्या है?
शार्फ ने पूछा। दूरी और अंधेरा होने की वजह से उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, मगर वो फ़ोन बंद कर चुकी थी। शारिफ ने फ़ोन जेब में डाला और आगे बढ़ गया, लेकिन सामने का मंजर देखकर वो परेशान हो गया। उसे यकीन नहीं था कि rooh उसे ऐसा चैलेंज देगी। वो फ़ौरन गाड़ी के पास आया और वहाँ से कंबल निकालने लगा। जल्दी से वो कंबल निकाले और दौड़कर उस बोर्ड के नीचे आया। यहाँ छोटे छोटे यतीम बेसहारा बच्चे ज़मीन पर सर्दी से कांप रहे थे। उससे जल्दी से बच्चों के ऊपर कंबल डालना शुरू किया। एक बच्चा जाग रहा था।
क्या तुम्हें सर्दी लग रही है?
शारिफ ने पूछा। सर्दी भी और भूख भी, बच्चे ने रोते हुए कहा। शायद उसे भी पहली दफ़ा कोई हमदर्द मिला था। शारिफ से मज़ीद बोला ना गया। वो फ़ौरन उठकर उस पार होटल में गया और वहाँ से उन सब बच्चों के लिए खाना लिया और फिर जल्दी से वापस आकर उन्हें खाना खिलाने लगा। उसकी आंखों से एक आंसू छलका, शायद हमदर्दी का। वो rooh का शुक्रगुजार था। आज उसकी वजह से पहली बार कोई नेकी की थी, वरना उसे तो हमेशा से ऐसे चैलेंजेस मिले थे जिन्हें पूरा करने के बाद उसे या तो बहुत बुरा महसूस होता या खुद पर गुस्सा आता, लेकिन आज वो दिल से खुश था। उससे rooh को फ़ोन किया। rooh ने फ़ौरन फ़ोन उठा लिया।
Thank you मुझे वर्ल्ड की बेस्ट सिस्टर देने के लिए।
बस इतना कहकर उससे फ़ोन बंद कर दिया। वो हंसते हुए yaram को देखने लगी।
तुम मुझे भी तो कह सकती थी इस काम के लिए।
yaram ने कहा। हाँ, लेकिन आप ये काम मेरे लिए करते, शारिफ भाई ने ये अपने लिए किया है। वो हंसते हुए बोली तो yaram ने उसे अपने करीब करना चाहा। अभी मेरा आखिरी drama ख़त्म नहीं हुआ। वो फ़ौरन उससे करीब से उठकर बाहर जाने लगी।
एक ये लड़की और दूसरे इसके ड्रामे।
वो उठा और उसके पीछे आकर सोफे पर बैठा, जबकि rooh पूरी तरह ड्रामे में डूबी हुई थी। वो कभी टीवी स्क्रीन की तरफ देखता तो कभी अपनी प्यारी बीवी के एक्सप्रेशंस, जो सिर्फ drama देखती नहीं थी बल्कि फील करती थी। yaram, आपके फ़ोन का पासवर्ड क्या है? उसके सीने पर सर रख के उसके फ़ोन को हाथों में लिए पूछ रही थी। yaram आंखें मूंदे उसके बालों में उंगलियां फेर रहा था।
गेस करो।
yaram ने आंखें मूंदे हुए कहा। Devil होगा, rooh उसे देखते हुए बोली और लिखने लगी। ये तो गलत है, rooh ने मुंह बनाकर कहा।
उस इंसान का नाम है जिससे मैं सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ।
yaram ने उसकी मदद करनी चाहिए। rooh ने पहले सोचा, फिर शर्माते हुए अपना नाम लिखने लगी। अरे, इसका पासवर्ड तो मेरा नाम है, rooh ने शर्माते हुए कहा।
क्या बात कर रही हो, मुझे तो पता ही नहीं था।
yaram ने हैरान होते हुए कहा तो rooh हंसने लगी। आप बहुत अच्छे हैं, वो खुशी से चहकते हुए बोली। वो उससे इतना प्यार करता था कि अपना पासवर्ड भी उसके नाम पर रखा था।
ऐसे मत कहो, अब तुम फिर से शर्माओगी, मुझे तुम पर फिर से प्यार आएगा और फिर तुम्हें मैं बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगने लगूंगा।
yaram शरारत से कहता हुआ उस पर झुका, इससे पहले कि वो उसकी बात का मतलब समझकर भागती पकड़ी गई। वो सुबह उठा तो rooh उसके करीब ही सो रही थी। जब से उसने rooh को अपनी ज़िंदगी में शामिल किया था, वो काम पर भी देर से जाता था। यही वजह थी कि सुबह नमाज़ पढ़कर rooh दोबारा सो जाती। वो उसे ऐसे ही सोता छोड़कर फ्रेश होकर बाहर आया।
मिसेस yaram kazmi, आप रोज़ मेरे लिए नाश्ता बनाती हैं, आज आपका शौहर आपको अपने हाथों से नाश्ता करवाएगा।
वो कुछ सोचते हुए उसके लिए नाश्ता बनाने लगा। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने जाकर दरवाज़ा खोला तो सामने ही हिजर खड़ा था।
मैं यहाँ से जा रहा था तो सोचा साथ चलते हैं।
वो मुस्कुराते हुए बोला। yaram ने दरवाज़ा खोलकर उसे अंदर आने का इशारा किया।
रात को एक अजीब वाक़या हुआ Devil, हम सब लड़कों के कंबल चोरी हो गए। मतलब हद है, अब डॉन के गैंग में चोरियां होने लगी हैं। मुझे तो लगता है अपने ही किसी लड़के की शरारत है।
खिज़र ने कहा तो yaram के गाल पर ज़रा सा डिम्पल नुमाया हुआ।
तुम क्या कर रहे हो?
वो उसे किचन में कुछ करता देखकर पूछने लगा।
तुम्हारी भाभी के लिए नाश्ता बना रहा हूँ।
yaram ने कहा।
मतलब चूरू का गुलाम।
खिज़र हैरान और परेशान होकर उसकी तरफ देख रहा था।
वो रोज़ मेरे लिए नाश्ता बनाती है, मेरे कपड़े धोती है, मेरा घर संभालती है, मेरी हर ज़रूरत का ख्याल रखती है, और अगर एक दिन मैं उसके लिए नाश्ता बनाऊंगा तो क्या मैं चूरू का गुलाम हो जाऊंगा?
yaram ने उसकी तरफ देखकर कहा।
अरे मेरा वो मतलब नहीं था।
इससे पहले कि खिज़र कुछ और कहता, rooh कमरे से बाहर निकलती नजर आई। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ। यहाँ आए भाभी, आज आपके खाविंद मोहतरम ने अपने हाथों से आपके लिए नाश्ता बनाया है।
खिज़र मुस्कुराते हुए बोला। आपने क्यों बनाया, मैं बना देती ना। rooh को शर्मिंदगी हुई।
तुम रोज़ बनाती हो, सोचा आज मैं तुम्हें अपने हाथों का जायका चखाऊं।
yaram ने उसके लिए कुर्सी घसीटी। खिज़र भाई, आपके घर में कौन कौन है? ना जाने rooh के दिल में क्या समाई के पूछने लगी।
कोई नहीं।
खिज़र की जगह जवाब yaram ने दिया था।
आप मुझे छोड़ें, आप बताएं आपके घर में कौन कौन है?
खिज़र ने मुस्कुराकर पूछा। शायद वो अपने बारे में बात नहीं करना चाहता था। मेरे घर में अम्मी और तीन बहनें और पड़ोस में फातिमा बीबी, वो भी बिल्कुल मेरी माँ जैसी हैं। जब मैं पैदा हुई तब मेरी सगी अम्मी और अब्बू फौत हो गए थे। मुझे मेरी दूसरी अम्मी ने पाला है।
दूसरी अम्मी मतलब सौतेली माँ?
खिज़र ने पूछा। जी। rooh बस ही बोली। yaram प्लीज़ मुझे आज घर फ़ोन करने दे। वो इतनी मोहब्बत और मिन्नत भरे अंदाज से बोली। yaram उसे देख कर रह गया। अगर वो उसके मुंह पर इनकार करता तो आज वो बहुत हर्ट होती, इसीलिए बहाना बनाने लगा।
वो दरअसल मेरे पास अब नंबर नहीं है rooh, वरना मैं तुम्हारी बात करवा देता तुम्हारे घर वालों से।
yaram ने बात बनाने की कोशिश की।
हाँ भाभी, वो Devil का फ़ोन ख़राब हो गया था और नंबर सारे डिलीट हो गए थे।
खिज़र ने भी साथ देने की कोशिश की। मेरे पास फातिमा बीबी का नंबर है, मेरी शादी वाले दिन उन्होंने मुझे, मैं अभी लाती हूँ। rooh जल्दी से उठी और कमरे में चली गई।
Devil अब क्या होगा?
खिज़र ने परेशानी से पूछा।
मैं इसे खुद से दूर नहीं जाने दूंगा, चाहे जो भी हो जाए। अगर आज सच पता चल भी गया तो भी मैं इसे खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। वो मेरी है और मैं जानता हूँ मेरा खुदा उसे मुझसे नहीं छीनेगा।
yaram ने कमरे के दरवाजे की तरफ देखते हुए कहा, जहां अभी rooh गई थी। वह हाथ में कागज़ का एक टुकड़ा लिए हुए उसकी तरफ आई। ये नंबर है। वो yaram के आगे से फ़ोन उठाकर मिलाने लगी।
बेल जा रही है, वो एक्साइटेड होते हुए बोली, जबकि खिज़र yaram को देख रहा था जो टेबल पर हाथ की उंगलियों से लाइनें बना रहे में मसरूफ़ था। yaram जब टेंशन में होता था तो ऐसे करता था और फिर ऐसे ही उस टेंशन की वजह को जड़ से उखाड़ देता था। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप फातिमा बीबी? वो चहकते हुए बोली और yaram को लगा कि कोई उसकी सांसों की डोरी को आहिस्ता आहिस्ता खींच रहा है। खिज़र को अंदाज़ा था आज नहीं तो कल rooh को सब कुछ पता चल ही जाएगा, लेकिन इतनी जल्दी उसे तो यही लग रहा था कि rooh के पास पाकिस्तान का कोई राब्ता नहीं है। मैं बिल्कुल ठीक हूँ जी, वो भी बिल्कुल ठीक है। नहीं, वो बहुत अच्छे हैं, मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। हाँ, मैं बहुत खुश हूँ। rooh की बातों से यही अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि दूसरी तरफ जो औरत है उसे yaram के बारे में कुछ भी नहीं पता, जबकि ये बात yaram पहले ही क्लियर कर चुका था कि शम्स और rooh के झूठे निकाह के बारे में कौन कौन जानता है और कौन कौन नहीं। शम्स का पाकिस्तान में rooh के घर में किसी से भी कोई राब्ता ना था, वो तो सिर्फ एक औरत के थ्रू ये सब कुछ करवा रहा था। yaram उसकी सारी इन्फॉर्मेशन निकाल चुका था, उसे यकीन था अगर rooh अपने घर फ़ोन करेगी तो उसके बारे में कोई भी नहीं जानता होगा, लेकिन फिर भी वो rooh पर कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। पाकिस्तान में मौजूद लोग यही समझते थे कि शम्स ज़िंदा है और वो उसके पास है। शम्स की मौत की खबर को उससे बिल्कुल भी फैलने न दिया था। वो उसे खुद से दूर करने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। अगर वो सब कुछ पहले ही प्लान ना कर चुका होता तो rooh को इतनी आसानी से पाकिस्तान में किसी से बात करने नहीं देता, लेकिन फिर भी उसके अंदर एक डर था कहीं rooh से दूर ना हो जाए, कहीं उसे सब कुछ पता ना चल जाए। वो कितनी ही देर उसके फ़ोन पर फातिमा बीबी से बात करती रही, जबकि yaram भी अब बेफिक्री से नाश्ता कर रहा था।
मैंने तुम्हें rooh के पासपोर्ट और कार्ड का कहा था। हाँ, मैं दोनों का इंतज़ाम कर देता हूँ, मैं सब कुछ करवा चुका हूँ।
खिज़र भी पुरसुकून हो गया। yaram, ये मेरा आईडी कार्ड है? वो तो आईडी कार्ड, पासपोर्ट और हनीमून की टिकट हाथों में लिए बेयकीनी से पूछ रही थी।
हाँ मेरी जान, ये तुम्हारा है। तुम्हें याद नहीं तुमने फ़ोटो बनवाया था और उन पेपर्स पे अपने साइन भी किए थे।
मैं कितनी अच्छी लगी हूँ ना इसमें। वो कार्ड पर अपना फ़ोटो देखते हुए बोली। yaram बेख्तियार मुस्कुराया।
मेरी जान है ही बहुत खूबसूरत।
उसका माथा चूमते हुए प्यार से उसके हाथ से पेपर्स ले लिए, क्योंकि उसे हनीमून और पासपोर्ट से ज़्यादा अपना कार्ड बनने की खुशी हो रही थी।
दो दिन के बाद हम यहाँ अपने हनीमून टूर के लिए निकल रहे हैं, लेकिन इससे पहले यहाँ पर तुम्हारी सारी रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है। तुम्हें फेक पासपोर्ट से Dubai बुलाया गया था, वो सब कुछ भी ठीक करवाना होगा।
yaram ने कुछ सोचते हुए कहा, उफ yaram, अगर आप मुझे ठीक तरीके से यहाँ बुलाते तो ये सब कुछ नहीं होता ना।
एक और मुसीबत, पता नहीं आपको इतनी जल्दी क्यों थी? rooh टेढ़े मेढ़े मुंह बनाती लेट गई।
हाँ तो तुम्हारे बगैर नहीं रहा जा रहा था।
वो उस पर झुकता ज़ोर से उसका गाल चूमते हुए बोला, yaram हम कहाँ जाएंगे? वो एक्साइटेड होकर उसकी तरफ करवट लेकर पूछने लगी।
आइसलैंड।
उसने उसके गिर्द अपने बाजू हायल करते हुए कहा, यहाँ से कितनी दूर है?
ज़्यादा नहीं, फ्लाइट में ग्यारह साढ़े ग्यारह घंटे लग जाते हैं।
या अल्लाह, ग्यारह साढ़े ग्यारह घंटे! इतनी देर हम कैसे बैठेंगे जहाज़ में? वो उसके मज़ीद करीब होकर पूछने लगी।
वैसे ही जैसे तुम पाकिस्तान से Dubai तक बैठी थी।
पाकिस्तान से Dubai बहुत दूर है ना? आइसलैंड भी Dubai से बहुत दूर है। वहाँ पर पहाड़ हैं। yaram ने उसकी बातें सुनते हुए सोने के लिए आंखें बंद की तो वो उसके मुंह पर हाथ रखकर पूछने लगी। वो अक्सर ऐसे ही बातें करते हुए सोते थे, लेकिन आज शायद rooh के सोने का कोई इरादा ना था।
हाँ, वहाँ पर पहाड़ हैं, बर्फ़ है, समंदर है और बहुत सर्दी है।
अक्टूबर के एंड में Dubai में खासी गर्मी थी। सिर्फ रात के वक्त थोड़ी बहुत सर्दी लगती, लेकिन यहाँ के लोग तो इतने नाजुक थे कि अभी से कंबल लेने लगे, जबकि rooh को तो अपने पर कंबल बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। अगर रात में yaram गलती से उस पर कंबल डाल देता तो वो जल्दी से हटा देती और कहती, इतनी गर्मी में आप कैसे कंबल लेके सोते हैं? जबकि इस इलाके में समंदर के करीब होने की वजह से यहाँ काफ़ी ठंड पड़ रही थी। रात ऐसे ही गुजरी। सारी रात yaram उसकी बातें सुनता रहा। आइसलैंड में घूमने फिरने की बातें कर रही थी। yaram सुनकर हंसने लगता।
वहाँ बहुत सर्दी है मेरी जान।
हाँ, जैसे यहाँ आपको बहुत सर्दी लगती है, बिल्कुल वैसे ही ना। मैं पहले बता देती हूँ, हम सारी जगहों पर घूमने जाएंगे। खबरदार जो आप वहाँ जाके बिस्तर में घुसे। वो अभी से उसे धमकियाँ दे रही थी। वो जब भी सोने लगता फिर उसे कोई बात याद आ जाती। सारी रात सोती जागती कैफियत में गुजर गई, जबकि rooh तो एक सेकंड के लिए भी ना सोई थी। सुबह उठते ही नाश्ता करके yaram अपने काम पर जाने लगा। वो हनीमून पर जाने से पहले सारा काम निपटा देना चाहता था। वो दरवाजे पर रुक कर rooh का इंतज़ार करने लगा, जो कि किचन में खड़ी बर्तन धो रही थी।
rooh यार जल्दी आओ, मुझे काम पे जाना है।
उससे पुकारा तो जल्दी जल्दी हाथ साफ करती किचन से बाहर निकली। rooh yaram से हाइट में काफ़ी कम थी। yaram को उसके सामने मुकम्मल झुकना पड़ता। yaram उसके सामने झुका और हमेशा की तरह उसे शर्माते हुए उसके सर पे बोसा दिया। ये आदत उनके निकाह से बरकरार थी, जबकि yaram को उसकी ये आदत सबसे प्यारी लगी थी। उसके सर पर प्यार करके वो हमेशा शर्माती और इस प्यारी सी अदा पे yaram के डिम्पल नुमाया होते। फिर yaram ने दरवाज़ा बंद करने का ऑर्डर दिया, जिसकी rooh ने तकमील करते हुए फ़ौरन दरवाज़ा बंद कर दिया और एक बार फिर से आइसलैंड के बारे में सोचने लगी। कल तकरीबन एक घंटा फातिमा बीबी से बातें करती रही।
उसके उनसे घर का नंबर भी मांगा था, लेकिन फातिमा बीबी ने कहा कि उन्हें भी तो कभी नंबर की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन कल या परसों वो उसके घर जाकर उसकी अम्मी का नंबर ले लेंगी। वो चाहती थी कि वो आज ही अम्मी से बात कर ले, क्योंकि yaram ने कहा था कि हनीमून पर कोई उन्हें डिस्टर्ब नहीं करेगा। शारिफ ऑफिस पहुंचा। सबसे पहला टकराव उसका लैला से हुआ। तुम मुझे इग्नोर कर रहे हो, मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ और तुम मुझे देखते तक नहीं। क्या मसला है तुम्हें?
मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता। तुमने जो उस दिन मेरे साथ किया है ना, वही बहुत है। तुमने Devil की नज़रों में मुझे गिराने की कोशिश की। लैला, मुझे लगा था तुम चाहे कितनी भी मतलबी क्यों ना हो जाओ, लेकिन अपने मतलब के लिए किसी दूसरे का इस्तेमाल नहीं करोगी। बहुत गलत सोच थी मेरी। मैं ये सोचता था कि तुम Devil को समझती हो, तुम उसके लिए एक परफेक्ट लाइफ पार्टनर हो, लेकिन सच तो ये है कि तुम उसके काबिल ही नहीं हो।
शारिफ एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर बोला, तुम उस दो टके की लड़की के लिए।
ज़ुबान संभाल कर बात करो लैला, तुम मेरी बहन के बारे में बात कर रही हो। अगर एक लफ्ज़ भी और कहा तो ज़बान काट दूंगा तुम्हारी।
वो गुस्से से दहाड़ा था, जबकि लैला तो उसका अंदाज़ और लहजा देख कर रह गई।
मैं तुम्हें आखिरी बार बता रहा हूँ लैला, अगर तुमने मेरी बहन की खुशियों में आग लगाने की कोशिश की तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम मेरी दोस्त थी।
उसने थी पर जोर दिया और लंबे लंबे टाँग भरता वहाँ से निकल गया, जबकि लैला सुर्ख चेहरा लिए उसे जाते हुए देख रही थी।
फुरकान भाई मेरी मदद करें, Devil ने मेरे भाई को मार दिया। मेरी आंखों के सामने आप यकीन नहीं करेंगे उसने मेरे भाई को कैसे तड़पा तड़पा कर मारा। उसने मेरे सामने उसके मुंह में तेज़ाब से भरी हुई बोतल डाल दी। उसकी सारी नसें खुल चुकी थीं। भाई वो मेरे सामने मर गया। मैं कुछ नहीं कर सका। यहाँ तक कि वो मेरे पास मौजूद सारी वीडियोस भी डिलीट करवा चुके हैं। मुझे और कुछ नहीं चाहिए, बस मुझे मेरे भाई की मौत का बदला लेना है। फुरकान भाई आपके अलावा और कोई मदद नहीं कर सकता मेरी। विक्रम दादा भी हमारे खिलाफ हैं, उन्हें भी ये काम पसंद नहीं था, वरना वो इस मामले में मेरी मदद ज़रूर करते, लेकिन उसे Devil के काम करने का अंदाज़ पसंद है। फुरकान भाई मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूँ, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, बस अपनी आंख से Devil की लाश देखना चाहता हूँ।
राशिद इस वक्त अपने सामने सोफे पर बैठे फुरकान की मिन्नतें कर रहा था। फुरकान का बहुत बड़ा गैंग था, वो अपने आप में बहुत पावर रखता था। वो इस इलाके पर हुकूमत करता था, पर Devil को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता था।
तुम फिक्र मत करो राशिद, मैं तुम्हारे साथ हूँ। और जहाँ तक बात विक्रम दादा की है तो हम उनको सिर्फ यही बताएंगे कि Devil के हाथों तुम्हारा भाई मारा गया, ये नहीं कि वो क्यों मारा गया। विक्रम दादा हमारा साथ ज़रूर देंगे और फिर लगे हाथ मैं भी Devil से अपने पुराने हिसाब चुका लूँगा। लेकिन Devil को ख़त्म करना इतना भी आसान नहीं, वो बाज की आंख रखता है।
शेर की तरह दहाड़ना जानता है तो चीते की तरह चीरना भी। वो इतनी आसानी से हमारे हाथ नहीं आएगा। ऊपर से उसकी कोई कमज़ोरी भी नहीं, न दोस्त, न साथी, न औरत, न दौलत। आखिर किस चीज़ से हम उसको मात दें? Devil को रास्ते से हटाना इतना आसान नहीं। लेकिन विक्रम और हम एक साथ हो जाएं तो ये ज़्यादा मुश्किल भी नहीं रहेगा। तुम सब संभाल लोगे ना हिजर? मुझे शिकायत का मौका ना मिले, और शारिफ की तरफ से तो हरगिज़ नहीं।
वो इस वक्त हिजर को सारा काम समझा रहा था। वो अपने पीछे हिजर को छोड़कर जा रहा था।
तुम बिल्कुल फ़िक्र मत करो, मैं हूँ ना। तुम ठीक से अपना हनीमून एंजॉय करना। यहाँ मैं सब कुछ संभाल लूँगा और शारिफ की तरफ से भी तुम्हें कोई शिकायत नहीं मिलेगी। हाँ, लेकिन मैं लैला की कोई गारंटी नहीं दे रहा। वो सरफिरी लड़की तीन दिन से यहाँ नहीं आ रही थी और आज आई है तो बाहर बैठी अपनी फैशन की दुकान खोल रखी है। मैंने उसे कहा थोड़ा काम पे ध्यान दो तो कहती है जिस पर ध्यान देती थी उसे तो मेरा ध्यान ही नहीं। मुझे तो लगता है उसका सर घूम गया है।
इसे लैला से काफ़ी उकताया हुआ था, जो किसी को खाते में ही नहीं ला रही थी, जबकि हैकिंग का सारा काम सिर्फ लैला कर रही थी, जो बहुत दिनों से रुका हुआ था।
बुलाओ उसे, मैं खुद बात करता हूँ।
यारम के ऑर्डर पर हिजर ने फ़ौरन उसे बुलाया और अगले पाँच मिनट में वो उसके कैबिन में थी।
देखो लैला, अगर तुम्हें काम करने में इंटरेस्ट नहीं है तो तुम यहाँ से हमेशा के लिए जा सकती हो। मुझे तुम्हारे जैसे वर्कर नहीं चाहिए।
Devil ने दो टोक लहजे में बात की। मैंने कब कहा मुझे इंटरेस्ट नहीं है? मैं आज ही सारा काम निपटा दूंगी। लैला जानती थी कि Devil उसे वापस वहीं पर भेज देगा जहाँ से वो उसे लाया था, और वहाँ वापस तो मरते दम तक नहीं जाना चाहती थी, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि शिकायत इतनी जल्दी यहाँ पहुँच जाएगी।
हम्म, तुम जा सकती हो, जाओ अपना काम करो।
अगले ऑर्डर पर लैला फ़ौरन कमरे से बाहर निकल गई।
वो दूसरी लड़की कहाँ है?
Devil ने मासूमा का पूछा।
वो शारिफ के साथ साइट पर काम देखने गई है। शारिफ ने कहा था कि वो दोनों साइट पर काम करेंगे और वो शारिफ की मदद करेगी। शारिफ को साइट पे काम करने के लिए कब से मदद की ज़रूरत पड़ने लगी?
Devil ने पूछा।
जब से मासूमा मोहतरमा आई है।
इसे ने चलकर जवाब दिया। वो बैठी सोच रही थी कि आइसलैंड में जाने के लिए वो कौन सी किस्म के कपड़े पैक करे कि दरवाजे की घंटी बजी। अरे ये कौन आ गया? यारम का तो अभी वापसी का टाइम नहीं हुआ, ज़रूर शारिफ भाई होंगे। वो सोचते हुए दरवाजे की तरफ आई। दरवाज़ा खोला तो सामने जो इंसान खड़ा था उसे पहचानना उसके लिए मुश्किल ना था। ये तो वही इंस्पेक्टर था जो उसे उस दिन यारम के ऑफिस छोड़ के आया था।
अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? क्या मैं अंदर आ सकता हूँ?
उससे मुस्कुरा कर पूछा। वालेकुम सलाम। I am sorry, मेरे शोहर घर पर नहीं है, आप अंदर नहीं आ सकते। rooh को यारम की बातें याद आईं। यारम ने उसे बताया था कि ये आदमी उसे फंसाना चाहता है।
It's okay, ठीक है, मैं अंदर नहीं आ रहा।
वो ढीठों की तरह मुस्कुराया था।
मैं तो बस आपसे ये पूछने आया था, क्या आप जानती हैं कि आपके शोहर क्या काम करता है?
सारम फ़ौरन अपने मतलब की बात पे आया था। जी हाँ, वो एक कंपनी चलाते हैं। rooh ने फ़ौरन जवाब दिया।
किस किस्म की कंपनी?
सारम ने फिर पूछा। वो कोई दवाइयों की कंपनी चलाते हैं।
किस किस्म की दवाइयाँ?
जान बचाने वाली दवाइयाँ। rooh ने जवाब दिया।
बहुत गलत मालूमात दी गई हैं आपको। आपके शोहर जान बचाने वाली दवाइयाँ नहीं बल्कि जान लेने वाले असले की खरीद व फरोख्त करते हैं। यहाँ तक कि कई लोगों की जान भी ले चुके हैं। I am sorry rooh, लेकिन तुम्हारा शोहर एक कातिल है, Dubai का एक बहुत बड़ा डॉन। डॉन का मतलब समझती हो तुम? गुनाहों की दुनिया का बादशाह, एक कातिल जिसकी नज़रों में किसी की जान की कोई अहमियत नहीं।
चटाख, खबरदार जो आपने मेरे शोहर के खिलाफ एक लफ्ज़ भी कहा। मेहरबानी फरमा के यहाँ से चले जाएं, या फिर मैं गार्ड्स को बुलाकर आपको धक्के मरवा कर यहाँ से निकालूंगी। rooh खुद भी नहीं जानती थी कि उसमें इतनी हिम्मत कहाँ से आई।
rooh, तुम बहुत बड़ी गलती कर रही हो। तुम्हारा शोहर इतना अच्छा नहीं है जितना वो बन रहा है। वो तुम्हें धोखे में रख रहा है। बहुत पछताओगी rooh, मेरी मदद करो। ऐसे इंसान की आम दुनिया में कोई जगह नहीं है, उसकी जगह जेल के अंदर है। वो इंसान नहीं दरिंदा है। Devil का मतलब समझती हो? शैतान। वो एक शैतान है rooh, और इंसानों की दुनिया में शैतानों के लिए कोई जगह नहीं है।
बस करें, खुदा के लिए चले जाएं यहाँ से। rooh तकरीबन चिल्लाते हुए बोली। उसके मुंह पर से दरवाज़ा बंद कर दिया। सारिम काफ़ी देर तक दरवाज़ा खटखटाता रहा, लेकिन rooh ने दरवाज़ा नहीं खोला। थोड़ी देर के बाद वो चला गया तो rooh ने yaram को फ़ोन करके सब कुछ बताया। वो फ़ोन पर भी मुसलसल रो रही थी। वो तो शुक्र है yaram, आपने ये सारी बातें पहले ही मुझे बता दी, वरना ना जाने ये गिरा हुआ आदमी मुझे आपके खिलाफ क्या क्या बताता। आपको पता है वो क्या कह रहा था? वो कहता है आप कातिल हैं, आपने खून किए हैं लोगों के। लेकिन मैंने भी उसे बता दिया कि आप ऐसे नहीं हैं और ना ही आप ऐसा कुछ कर सकते हैं। वो रोते हुए बोल रही थी और उसका हर आंसू yaram के दिल पर गिर रहा था।
मैंने तुम्हें मना किया था सारिम, मेरे काम में दखल अंदाजी कर सकते हो, लेकिन मेरी पर्सनल लाइफ में नहीं। तुमने मेरी rooh को मुझसे दूर करना चाहा, इसकी कीमत तुम्हें चुकानी पड़ेगी।
rooh का फ़ोन बंद होते ही उसने सारिम को फ़ोन किया था। उसका नंबर देखते ही सारिम ने फ़ोन उठा लिया।
भाभी के हाथ का थप्पड़ कैसा लगा?
पहला सवाल ही बेढंगा सा था।
yaram, तू बहुत गलत कर रहा है। उस लड़की को धोखा देकर आज नहीं तो कल उसे सब कुछ पता चल जाएगा। फिर क्या करेगा तू? आज सबूत नहीं था मेरे पास, कल ज़रूर होगा। और तुझे लगता है वो तेरे सबूतों पर यकीन करेगी?
yaram ज़रा सा मुस्कुराया था।
सोचना भी मत सारम, वो कभी तुझ पे यकीन नहीं करेगी। लेकिन मेरे पीठ पीछे मेरे घर आकर बहुत बड़ी गलती की है तूने।
आज के बाद ऐसी गलती मत करना, वरना तू जानता है मेरे साथ गद्दारी करने वालों का अंजाम क्या होता है। यकीन कर, मैं अभी तक तेरी उस दोस्ती की खातिर तुझे छोड़ रहा हूँ जो कभी हमारे दरमियान थी। आज के बाद rooh से दूर रहना, इतना दूर कि ढूंढने पर भी नज़र ना आओ, वरना अपनी बीवी और बच्चे को देखने के लिए तरस जाएगा।
yaram ने उसकी बात काटते हुए कहा,
ओह, तो अब तुम अपने मेयार से गिरकर मुझे मेरी बीवी और बच्चे की धमकियां दे रहे हो।
सारिम गुस्से से चिल्लाया।
अगर तुम मेरी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करोगे तो मुझे भी तो करना पड़ेगा ना सारम। जिस तरह से तुझे भाभी और मायरा अजीज़ हैं, उसी तरह से मुझे rooh अजीज़ है। दूर रहना उससे।
yaram ने फ़ोन काट कर शारिफ को फ़ोन किया।
हाँ Devil बोलो। नज़र रखो इंस्पेक्टर पर, आज मेरे घर पहुंच गया था वो। डोंट वरी, मैं नज़र रखता हूँ।
शारिफ का जवाब सुनकर उसने फ़ोन काट कर टेबल पर रखा और कुर्सी की पुश्त से टेक लगाकर बैठ गया।
ये तुमने अच्छा नहीं किया सारिम, अगर वो मुझसे दूर हुई तो मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा।
आंखें बंद किए वो अपना गुस्सा कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था।